हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका learn hub यूट्यूब चैनल में। अगर आप स्टूडेंट हैं और पढ़ाई करते हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा नाम है रोहित गुप्ता और cutting process and machining tools के पार्ट टू के कंप्लीट कोर्स में आज आप लोग देख रहे हैं लेक्चर नंबर फिफ्टीन। तो आज मैं आप लोगों से बात करूंगा एक drilling operation के बारे में। तो drilling operation क्या होते हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं drilling operation. Drilling का मतलब है होल करना, मतलब आपको किसी भी चीज़ में, दीवार में, मटेरियल में, मेटल में, सैंपल में होल करना है तो वो आप drilling operation से कर सकते हैं। तो drilling is the operation, drilling वो प्रोसेस है जिससे हम होल्स बनाते हैं, मतलब holes are produce in solid material, ठीक है, by means of revolving tool called drill. मतलब एक टूल लेते हैं जो रोटेट होता है या रिवॉल्व होता है अपने ही एक्सिस पे, तो उस रिवॉल्विंग टूल से, जिसको हम लोग ड्रिल बोलते हैं, उससे अगर सॉलिड मटेरियल में होल करना होगा तो उसको हम लोग drilling बोलेंगे। ये सीधी सादी इसकी एक डेफिनेशन है। तो drilling operation की डेफिनेशन आप लोग समझ गए होंगे क्या है कि रिवॉल्विंग टूल जिसको ड्रिल कहते हैं, उससे अगर सॉलिड मटेरियल में होल करना हो तो उसको हम लोग drilling operation कहते हैं। तो ड्रिल क्या होता है, जैसे single point cutting tool क्या हम लोग लेथ में बाकी सब जगह भी हम लोग single point cutting tool पढ़ चुके हैं। तो ड्रिल में डबल पॉइंट कटिंग टूल होता है, मतलब डबल तो कुछ नहीं होता है, अगर एक से ज़्यादा पॉइंट किसी टूल में हो तो उसको मल्टी पॉइंट कटिंग टूल कहते हैं। जैसे कि किसमें होता है, जैसे milling operation में अब मल्टी पॉइंट कटिंग टूल होता है, drilling में भी मल्टी पॉइंट कटिंग टूल होता है, grinding में भी मल्टी पॉइंट कटिंग टूल होते हैं। तो ऐसी ड्रिल भी एक multi point cutting tool operation है जिसमें दो कटिंग एज होती हैं ड्रिल बिट में, ठीक है, और दोनों कटिंग साइमल्टेनियसली वर्क करती हैं, मतलब दोनों साथ में ही वो काट जो कटिंग का काम है वो करती हैं। तो इसका एडवांटेज क्या है कि ड्रिल इस तरीके से बनाया जाता है कि जब होल हो उसमें तो जो जब चिप जो मटेरियल चिप्स के रूप में बाहर आए तो वो चिप्स ऑटोमेटिक बाहर निकल जाएं। इस प्रकार से आप ड्रिल का डिज़ाइन करते हैं। तो ये इसका एडवांटेज है कि चिप्स ऑटोमेटिक बाहर आ जाती हैं जो ग्रूव बने हुए होते हैं हेलिक्स में। और कटिंग फोर्स एंड पावर इसमें बहुत कम होती है। अगर आप किसी भी सॉलिड मटेरियल में होल करना चाहते हैं तो ड्रिल के अलावा अगर आप किसी और प्रोसेस से करेंगे तो आपको ज़्यादा फोर्स और पावर की रिक्वायरमेंट होगी, लेकिन ड्रिल से आपको कम फोर्स में होल प्रोड्यूस कर लेंगे। तो ड्रिल के बाद, ड्रिल का मतलब है आप किसी मटेरियल में होल कर दिया। अब देखिए, मान लीजिए आपकी एक सीट है, उसमें आपको क्या करना है, तो ड्रिल का एक साइज होता है कि मान लीजिए आपके पास पचास एम एम, बीस एम एम और दस एम एम का ड्रिल बिट है। लेकिन आपको अब अगर आप इससे होल करेंगे तो इसमें बीस एम एम का होल हो जाएगा, इससे करेंगे तो पचास एम एम का हो जाएगा। लेकिन आपको करना है चालीस या तीस एम एम, चालीस एम एम का, पैंतीस एम एम का आपको होल करना है, तो आप क्या करेंगे, आप ये भी यूज़ नहीं कर सकते, ये तो बिल्कुल ही नहीं कर सकते। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले ट्वेंटी एम एम का होल बना लेंगे। तो यहाँ देखिए ट्वेंटी एम एम का होल बना लिया। उसके बाद आता है एक boring टूल। boring टूल में क्या करते हैं कि इस वाले वर्क पीस यहाँ पे हम लोग टूल के द्वारा इसके वर्क पीस के डायमीटर को, जो होल का डायमीटर है उसको इंक्रीज़ करते हैं, मतलब ये वाला मटेरियल यहाँ से रिमूव करते हैं। और जब ये रिमूव करते करते ये होल का डायमीटर पैंतीस हो जाता है, वहीं पे हम रुक जाते हैं। तो इसको हम लोग बोलते हैं boring, ठीक है। तो boring में क्या है, ये एक एक्चुअल डायमीटर जो ड्रिल से किया था, उसके बाद हम लोग अगर इसका डाय होल का डायमीटर बढ़ा दिए जाए तो उसको बोलते हैं boring. तो boring में होल के डायमीटर को बढ़ाने के लिए हम लोग boring करते हैं। काउंटर boring किसको बोलते हैं? काउंटर boring हो गया, मान लीजिए ये आपका एक, यही आपने होल किया था, इसके पूरे लेंथ तक आपको डायमीटर नहीं इंक्रीज़ करना है, ऊपर के कुछ लेंथ तक आपको इसका डायमीटर इंक्रीज़ करना है। तो आप ऊपर के कुछ लेंथ को कर दिए तो ये इस टाइप का शेप बन जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं काउंटर boring. याद रखिएगा ये शेप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है काउंटर boring का। काउंटर सिंकिंग में क्या होता है कि जैसे हम लोग taper turning पढ़े थे, उसी प्रकार यहाँ पे direct step wise diameter change ना होके अगर यहाँ पे टेपर के रूप में डायमीटर चेंज होगा तो उसको बोलेंगे काउंटर सिंकिंग। क्या बोलेंगे? काउंटर सिंकिंग। अब ये ड्रिल देख लीजिए, ड्रिल में क्या होता है, यहाँ पे ये कटिंग एज है, ये इस, इस पार्ट को आप बोलते हैं ड्रिल, और ये वाला पार्ट जो होल्ड होता है मशीन में उसको बोलते हैं सैंक। याद रखिएगा, इसको बोलते हैं सैंक, इसको बोलते हैं ड्रिल। अब ये जो ड्रिल है इसका ये बड़ा इमेज यहाँ पे दिखाया हुआ है। तो इसमें क्या होता है, जो ये वाला एंगल बनता है, मतलब जितने एंगल पे दोनों कटिंग एज होती हैं वो बोलाता है, उसको बोलते हैं पॉइंट एंगल। उसको टू बीटा से डिनोट करते हैं, क्योंकि ये हाफ बीटा इस तरफ होता है और एक बीट, बीटा इस तरफ, तो beta plus beta equal to पूरा हो जाता है टू बीटा, जिसको हम बोलते हैं पॉइंट एंगल। और जिस पॉइंट पे ये दोनों एजेस मिलती हैं उसको हम लोग बोलते हैं डेड सेंटर। और ये तो आप जान ही गए होंगे, cutting edge angle, cutting edge हो गया। और ये देखिए, हाँ, हेलिक्स एंगल, यहाँ पे देखिए ये एक होता है हेलिक्स एंगल कि ये है जो कटिंग वाली एजेस हैं वो कितने एंगल पे ड्रिल बिट में लगी हुई हैं, उसको बोलते हैं हेलिक्स एंगल। और यहाँ पे ए, ये हॉरिजॉन्टल से कितना एंगल बना रही है उसको बोलते हैं लिप एंगल या रिलीफ एंगल। ठीक है, आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। तो हम लोग ड्रिल से कौन-कौन से operation कर सकते हैं? पहला तो काउंटर boring जो अभी मैंने आपको बताया, दूसरा काउंटर सिंकिंग, तीसरा स्पॉट फेसिंग। स्पॉट फेसिंग का मतलब है कि आप इसके किसी वर्क पीस के फेस में, फेस का थिकनेस कम कर रहे हैं या फेस पे ही स्पॉट वाइज इसका, मटेरियल को रिमूव कर रहे हैं, तो वो आपका कहलाता है स्पॉट फेसिंग। अंदर ना जाके इसके फेस पे ही इस पे वर्क मटेरियल को रिमूव करना, वो कहलाता है फेसिंग। अब आता है ट्रैपिंग, ट्रैपनिंग। तो ट्रैपनिंग क्या होता है कि अगर आप देखिए ये एक सीट है, अब सीट से आपको बहुत बड़ा होल निकालना है लेकिन आपके पास इतना बड़ा ड्रिल नहीं है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे ड्रिल बनाना, होल करना, और लगातार कंटिन्यूस होल करते जाएंगे यहाँ से यहाँ तक, तो आपका पूरा ये बड़ी सी एक होल के रूप में एक सीट बाहर निकल जाएगी, तो डिस्क ये रिमूव हो जाएगी और ये लार्ज होल का क्रिएशन हो जाएगा, तो इसको बोलते हैं ट्रैपेनिंग। ठीक है, अब आती है टैपिंग। टैपिंग operation किसके लिए किया जाता है? इंटरनल थ्रेड के लिए। तो टैपिंग operation हमेशा इंटरनल थ्रेड बनाने के लिए किया जाता है, इतना याद रखिएगा। ये तो आज आपका था ड्रिल operation से रिलेटेड कुछ चीज़ें जो आपको आई होप समझ में आ गई होंगी अच्छे से। तो अगर इसमें कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.